मिश्रण से वीवीआई प्रश्न को डिस्कस करने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। पहला प्रश्न, एक व्यापारी के पास 1000 किलोग्राम चीनी है, इसके कुछ भाग को वह 8% लाभ पर तथा शेष को 18% लाभ पर बेच देता है। इससे उसे कुल चीनी पर 14% लाभ होता है। 18% लाभ पर कितनी चीनी बेची गई? इसी तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है और बहुत आसान प्रश्न है, एक बार अच्छा से समझने का प्रयास करिएगा। तो कैसे सॉल्व करना है समझने का कोशिश करिएगा। तो सबसे पहले आपको लिखना है, सबसे पहले लिखना है 8% लाभ पर बेच रहा है, इसके बाद शेष को 18% लाभ पर बेच रहा है। इस तरीके से आपको सबसे पहले लिख लेना है। इसके बाद आपको इस तरीके से फिगर बना देना है, इस तरीके से फिगर बनाना है और कुल में यानी कि टोटल में क्या बोल रहा है, इससे उसे कुल चीनी पर 14% लाभ होता है, यानी कि टोटल में कितना परसेंट का लाभ हुआ है, तो 14% का लाभ हुआ है। तो यहाँ पर आपको 14% लिख देना है, इस तरीके से आपको लिखना होगा। एक बार फिर से समझिए, कुछ भाग को 8% लाभ पर बेच दिया और शेष भाग को 18% लाभ पर बेच देता है, तो टोटल में यानी कि कुल में उसको 14% का लाभ होता है। अब आपको क्या करना है, तो इस लाइन में ध्यान दीजिए, इस लाइन में ये छोटा है और ये बड़ा है ना, तो बड़ा में छोटा को घटाना है तो आठ छः चौदह होता है ना, तो चौदह में अगर आठ घटाएंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, छः आएगा। इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद इस लाइन में आपको ध्यान देना है, इस लाइन में तो बड़ा में छोटा को घटाना है, ये आपको हमेशा के लिए याद रखना है, बड़ा में छोटा को घटाना है। तो ये बड़ा है और ये छोटा है ना, तो क्या करेंगे, इसमें इसको घटाएंगे, 18 में इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, 4 आएगा ना, 8 में 4 घटाएंगे तो 4, यहां पर 4 आएगा। अब आपको क्या करना है, इसका अनुपात निकालना है। जैसे आप इसको लिखेंगे चार अनुपात छः लिखेंगे, अगर इसी को फिर से सिंप्लीफाई करेंगे तो 2 से कटेगा ना, जैसे यहाँ पर काट देंगे, दोनों में दो दो है ना, जैसे दो दूना चार, दो तिया छः, तो कट जाएगा। तो यहाँ पर दो दूना चार और दो तिया छः, ये अनुपात आ गया। तो ये जो अनुपात आया है, मैं यहाँ पर एक बार सामने लिख लेता हूँ तो अच्छा रहेगा, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो यहाँ पर दो अनुपात तीन आया ना। अब यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा, तो ये जो आया है चीनी है ना, तो चीनी का मात्रा आया है। अब यहाँ पर कौन सा मात्रा, जैसे 8% लाभ पर कितना चीनी बेचा है वो मात्रा यहाँ पर अनुपात में आ गया है 2, और 18% लाभ पर कितना चीनी बेचा है उसका मात्रा यानी कि चीनी का मात्रा, यानी कि कितना मात्रा में 18% लाभ पर बेचा है वो मात्रा आपको अनुपात में मालूम है कितना है, 3 है। अगर टोटल दिया हुआ हो और उसका अनुपात मालूम हो तो आप आसान तरीके से निकाल सकते हैं। तो इसमें क्या बोला है, 18% लाभ पर कितनी चीनी बेची गई, 18% लाभ पर आपसे पूछा है। तो अब आपको क्या करना है, समझने का प्रयास कीजिएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, तो टोटल को ऊपर में रखना है। टोटल कितना है, 1000 है ना, तो 1000 को आपको ऊपर में रख देना है। अब बटे में क्या करना है, तो अनुपात में जो संख्या है उसको जोड़ के, यानी कि यहां पर रख देना है बटे में। तो कितना हो जाएगा, तो तीन दो पाँच होगा ना, तो यहाँ पर पाँच रखेंगे और जिसका निकालना है उसी से गुना करेंगे, यानी कि अनुपात में इधर में क्या है, जैसे आठ परसेंट में कितना चीनी बेचा गया है उसका मात्रा अनुपात में इतना है, और अठारह परसेंट लाभ पर कितना चीनी का मात्रा बेचा गया है वो यहाँ पर अनुपात में है। तो अठारह परसेंट वाला निकाल रहे हैं ना, तो अठारह परसेंट वाला इधर वाला है, इधर में अठारह परसेंट है तो इधर वाला अनुपात में अठारह परसेंट वाला चीनी का मात्रा है। तो तीन से यहाँ पर गुना कर देंगे। अब यहाँ पर समझने का प्रयास करिए, तो पांच से काटेंगे, पांच दूना दस, ये दस कट गया है ना, दो जीरो बच गया इस तरीके से, यानी कि पूरा कट गया है, तो इतना हुआ। अब गुना करेंगे तो तीन दूना छः, तो कितना हो जाएगा, तीन दूना छः और दो जीरो। अब यहां पर समझिए इसका मतलब क्या हुआ, तो किलोग्राम में आ रहा है ना, केजी में आ रहा है, तो यहां पर केजी देख लीजिए, यानी कि टोटल कितना था, एक हजार किलोग्राम था। तो अठारह परसेंट लाभ पर कितना चीनी बेचा गया, तो छह सौ केजी चीनी बेचा गया। इसका राइट आंसर देख लीजिए, सी ऑप्शन सही है। इसी तरीके से सॉल्व करना है, मैं समझाने के चलते टाइम को लिया हूं, लेकिन अगर एक बार सीख लेंगे, अच्छा से समझ लेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि आप सीख लिए, ऐसा कभी भी मत सोचिए। आप वीडियो को पूरा देखिए, जब तक पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तब तक आप कंप्लीट नहीं सीख पाएंगे। तो यहां पर क्या था, यहां पर भी लाभ था, यहां पर भी लाभ था, तो किसी में एक में लाभ होगा और एक में हानि होगा, ऐसा भी प्रश्न आता है। तो अब चलते हैं दूसरा नंबर। तो सबसे पहले प्रश्न को समझिए, प्रश्न में क्या बोल रहा है ये समझने का प्रयास करिए। अगर प्रश्न को समझ लिए तो आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा, और कहीं पर थोड़ा भी डाउट है तो जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। एक व्यापारी के पास छह क्विंटल चीनी थी, इसमें से उसने कुछ चीनी सात परसेंट लाभ पर तथा शेष सत्रह परसेंट लाभ पर बेची। सारी चीनी पर यदि उसे कुल ग्यारह परसेंट लाभ हुआ हो तो उसने सत्रह परसेंट लाभ पर कितनी चीनी बेची। अब यहां पर आपको केजी में बताना है, तो छह क्विंटल का मतलब सबसे पहले समझ लीजिए, तो कितना होगा, यानी कि दो जीरो बैठा दीजिए, छह सौ कितना होगा, छह सौ किलोग्राम होगा ना। छह क्विंटल का मतलब, एक क्विंटल का मतलब एक सौ किलो, दो क्विंटल का मतलब 200 किलो, तो छह सौ, छह क्विंटल का मतलब 600 किलोग्राम। बिल्कुल क्लियर है ना। अब यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा, तो कुछ चीनी को 7% लाभ पर बेचता है और शेष को 17% लाभ पर बेच देता है। इस तरीके से लिखना है और फटाफट इस तरीके से बना दीजिए। इसके बाद टोटल में कितना लाभ हुआ है, 11% का लाभ हुआ है, तो यहाँ पर आप 11% लिख दीजिए। यहाँ पर लिखिए या ऊपर में लिखिए या यहाँ पर लिखिए या इधर में लिखिए, कोई फर्क नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर बीच में लिखना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले इस लाइन में काम करिए या इस लाइन में काम करिए, बात बराबर है। तो अब यहाँ पर समझिएगा, तो अब क्या करते हैं, इसी को काम कर लेते हैं। तो बड़ा वाला में से छोटा को घटाना है, तो 17 में 11 घटाइए तो क्या हो जाएगा, 7 में 1 घटाएंगे तो यहाँ पर 6 होगा ना, और 1 में 1 तो 0, इतना आ गया। अनुपात का चिन्ह यहीं पर दे दीजिए, ये जो आ रहा है वैल्यू ना अनुपात में आ रहा है और मात्रा आ रहा है, क्या है, चीनी है या क्या है, चीनी है ना, तो चीनी का मात्रा अनुपात में आ रहा है कि 7% में कितना चीनी बेचा है और 17% लाभ पर कितना चीनी बेचा है, ये आपको मात्रा मालूम हो जाएगा अनुपात में। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये दोनों में कौन बड़ा है, ये बड़ा है। और एक चीज हमेशा याद रखिएगा, सोचते होंगे कि इसमें इसको घटाएं तो इस बार क्या करेंगे, इसमें इसको घटाएंगे, नहीं, मतलब कि जो बड़ा है उसी में घटाएंगे। जैसे ये दोनों में ये बड़ा था इसलिए इसमें इसको घटाए, और इसमें क्या करेंगे, सात में इसको नहीं घटाएंगे, यानी कि इसमें इसको घटाएंगे, जो बड़ा है उसी में घटाएंगे। तो 11 में 7 घटा दीजिए, 11 में 7 घटा दीजिए तो 7 4 11 होता है, तो यहाँ पर 4 रख दीजिए। और अगर कुछ कट रहा है तो काट लेना है, जैसे 2 तिया 6 और 2 दूना 4, ये अनुपात फाइनली आ चुका है। अगर आपको टोटल मालूम हो और अनुपात आ, मतलब कि टोटल मालूम हो और अनुपात में मालूम हो तो आप आसान तरीके से उसका वैल्यू निकाल सकते हैं। तो इसमें क्या बोला है उसने, 17% लाभ पर कितनी चीनी बेची, ये तो सेम प्रश्न था ना, तो फिर भी एक बार समझिए, डाउट क्लियर हो जाएगा। तो 17% लाभ वाला निकालना है, तो आपको क्या करना है, तो टोटल चीनी कितना है, 600 किलोग्राम है, 600 केजी है, बटे में क्या लेते हैं, अनुपात में जो संख्या है उसको जोड़ के, तो यहाँ पर भी 5 हो रहा है ना, 3 2 5, और किसका निकालना है, तो 17% लाभ पर कितना चीनी बेचा है, तो अनुपात में मात्रा मालूम है तो 2 है, 2 से गुना कर दीजिए। अब क्या करेंगे, तो 5 छक तीस कट गया है और एक जीरो बैठा देंगे, पाँच छक तीस, सॉरी सॉरी यहाँ पर मैंने मिस्टेक किया, पाँच छक तीस मैंने गलती काट दिया, फिर से मैं लिख लेता हूँ कितना था चीनी, तो 600 केजी, और ये दोनों को जोड़ के रखे थे यहाँ पर, और गुने में क्या किए थे ये वाला ना, ये काम, तो बारह पच्चीस साठ, तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर 30 समझ लिया था, इसीलिए मैंने मिस्टेक काटा था। तो पाँच से काटेंगे तो बारह पच्चीस साठ और एक जीरो इतना हो गया। अब क्या करेंगे, गुना कर दीजिए तो बारह दूना चौबीस कितना होगा, बारह दूना चौबीस और एक जीरो बैठाएंगे ना, एक जीरो यानी कि दो सौ चालीस के जी, यानी कि सत्रह परसेंट लाभ पर कितना चीनी बेचा गया है तो दो सौ चालीस के जी। देख लीजिए कहां पर है दो सौ चालीस के जी, ए ऑप्शन सही है। बहुत आसान होता है, अगर कहीं पर थोड़ा सा भी डाउट हो तो कमेंट में लिखिएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। अब मैं आगे बताने वाला हूं, अगर माइनस में रहेगा, जैसे एक प्लस में रहेगा और एक माइनस में रहेगा तो क्या करेंगे, यहां पर समझने का प्रयास कीजिए। और ये जो प्रश्न है ना, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, एक बार सीखिए समझिए, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। एक दुकानदार ने एक हजार किलो चावल खरीदा, चावल का एक हिस्सा दस परसेंट लाभ पर बेचता है और शेष बीस परसेंट हानि पर दुकानदार को कुल पाँच परसेंट हानि होती है। बीस परसेंट हानि में कितनी मात्रा बेचता है। अब यहां पर समझिएगा, फिर से एक बार समझिए, यहीं पर डाउट होगा लोगों को। अगर ये वाला आप समझ लिए ना तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। एक दुकानदार ने एक हजार किलो चावल खरीदा, चावल का एक हिस्सा दस परसेंट लाभ पर बेचता है और शेष बीस परसेंट हानि पर दुकानदार को कुल पाँच परसेंट हानि होती है। बीस परसेंट हानि में कितनी मात्रा बेचता है। अब यहां पर समझिए तो सबसे पहले दस परसेंट लाभ पर बेचता है तो यहां पर दस परसेंट रख देना है, दस रखिए या दस परसेंट रखिए कोई फर्क नहीं है। अब यहां पर समझने का प्रयास करिएगा तो बाकी को बीस परसेंट हानि पर बेचता है। अब यहां पर समझने का प्रयास करिएगा तो सबसे पहले आपको इस तरीके से बना लेना है। इसके बाद उसको क्या हुआ, फायदा हुआ या हानि हुआ, तो कुल में टोटल में पाँच परसेंट का हानि हो गया, तो यहां पर आपको पाँच परसेंट रखना है। लेकिन जो प्लस वाला है, जो लाभ हुआ है, जिसमें लाभ हुआ है उसको प्लस में लेंगे और जिसमें हानि हुआ है उसको माइनस में लेंगे। जैसे बीस परसेंट का हानि हुआ है तो यहाँ पर माइनस ले लीजिए, टोटल में पाँच परसेंट का हानि हुआ है तो आप माइनस में पाँच परसेंट ले लीजिए। अब यहाँ पर समझने का प्रयास करिए, अब क्या करना है तो अब इस लाइन में देखिए कौन बड़ा है, तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जैसे माइनस में ये भी माइनस में ये भी माइनस में, तो माइनस में जो छोटी संख्या है वही बड़ा होगा, ये तो मालूम होगा। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, तो माइनस पाँच में घटाना है किसको, माइनस बीस को। ये काम करिएगा, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा। आप सोचेंगे कि ये बड़ा है इसमें इसको घटा लें तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, इसीलिए एक बार सीखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और सॉरी तो पहले तो इसके साथ माइनस है ना, तो माइनस पाँच रखेंगे और यहाँ तो प्लस हो जाएगा, इतना हो गया। ये प्लस में ये माइनस में, यानी कि बीस में पाँच घटा दीजिए तो पंद्रह, यहाँ पर आ गया पंद्रह। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा इसमें कौन बड़ा है, तो इसमें ये बड़ा है ये छोटा है, तो क्या करते हैं, बड़ा में छोटा को घटाते हैं, बड़ा में छोटा को घटाते हैं। तो कैसे घटाएंगे, यानी कि यहाँ पर आपको एक माइनस ऑलरेडी है और एक घटा रहे हैं और एक माइनस ऑलरेडी इसके साथ है, उसको ध्यान दीजिएगा नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो गया, तो यहाँ पर हो गया दस और माइनस माइनस प्लस हो गया, यानी कि यहाँ पर भी आ गया पंद्रह, यानी कि यहाँ पर जो अनुपात आया है बिल्कुल बराबर आया है। अगर काटेंगे तो एक अनुपात एक, तो एक अनुपात एक का मतलब क्या हुआ कि बराबर बराबर मात्रा में बेचा है, यानी कि दस परसेंट लाभ पर बेचा है और बीस परसेंट लाभ पर बेचा है। तो चीनी का मात्रा दोनों कंडीशन में क्या है, बराबर है। तो जब बराबर है तो टोटल चीनी कितना है, एक हज़ार किलो है ना, एक हज़ार किलो है, एक हज़ार के जी टोटल चीनी है। तो दस परसेंट लाभ पर भी कितना बेचा है, यानी कि पाँच सौ के जी बेचा है, और बीस परसेंट हानि पर कितना बेचा है, तो पाँच सौ के जी बेचा है। ये क्लियर हो चुका है, देख लीजिए। तो कहाँ पर है, मतलब कि फिफ्टी फिफ्टी आधा आधा बेचा है, तो पाँच सौ किलो, सी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन सही है, यानी कि दोनों कंडीशन में बराबर मात्रा में चावल बेचा है। बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। अगर कहीं पर डाउट हो, थोड़ा सा भी डाउट हो, थोड़ा भी कंफ्यूजन हो, तो कमेंट में लिख के बताइए और डाउट को क्लियर कीजिए। डाउट में कभी भी मत रहिए, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। और आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।